Hello everyone, welcome back to online study zone. इस video में हम देखने वाले हैं History Optional के एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और मैं आपको इसी तरह से History Optional के जो भी क्वेश्चंस होंगे वो मैं आपको कराऊंगा। और आशा करते हैं कि आपने भी अपने तरीके से अब सारे क्वेश्चंस को लिख लिए होंगे, क्योंकि अब तो लास्ट टाइम चल रहा है, तो सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आपको आंसर राइटिंग करते रहना है, प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। तो यहाँ पे आज हमारे पास क्वेश्चन है कि chol samrajya की उपलब्धियों का मूल्यांकन करिए। तो देखिए, इनकी उपलब्धियों के बारे में हम लोग इस video में डिस्कस करने वाले हैं और क्वेश्चंस काफ़ी अच्छा है, हो सकता है एक्सपेक्टेड है तो एग्जाम्स में पूछे जाने के चांसेस है, तो ध्यान दीजिएगा। इसके बारे में हम लोग क्या-क्या लिखेंगे, मैंने यहाँ पे इनकी उपलब्धियों को मेंशन कर रखा है और इसी के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, ताकि आप अपने आंसर में इसको चाहो तो मेंशन कर सकते हैं और आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा कि किस तरह से हमें लिखना है और क्या-क्या पॉइंट्स इसमें इंक्लूड करना है, ठीक है। और मैं आपको बताऊँगा कि इसका आंसर राइटिंग हम आपको अपने जो पीडीएफ होगा, अपना जो नोट्स होगा वो कहाँ पर प्रोवाइड कराएंगे, किस तरह से आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो बस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए और काफ़ी वीडियो इंटरेस्टिंग है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हम chol samrajya के बारे में जानते हैं कि दक्षिण भारत का एक काफ़ी विस्तृत और एक पॉपुलर साम्राज्य था, मतलब फेमस साम्राज्य था। तो हम यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं कि द्रविड़ इतिहास का स्वर्णकाल माना जाने वाला, कहा जाने वाला chol samrajya ने, यानी चोल शासकों ने न केवल अपने साम्राज्य का विस्तार किया, बल्कि सबसे पहले चोलों ने नौसैनिक व्यवस्था को स्थापित किया था। और नौसैनिक व्यवस्था स्थापित करने के पश्चात इन्होंने भारत से बाहर, कह सकते हैं भारत से बाहर अपने साम्राज्य का विस्तार किया, ठीक है। ये पॉइंट आपको यहाँ पे मेंशन करना है। मतलब ये पहले शासक बने जिन्होंने मतलब भारत से बाहर भी अपना नौसैनिक व्यवस्था स्थापित करके समुद्र पार, कह सकते हैं कि समुद्र पार इन्होंने अपनी साम्राज्य को स्था-, मतलब विस्तार किया था, सत्ता का विस्तार किया था, ठीक है। जगह यहाँ पे हम कह सकते हैं कि चोलों ने एक उत्कृष्ट शासन प्रणाली का विकास किया था और इनकी विशेषता ये थी कि इनको, इनके द्वारा आपको पता है कि चोलों के स्थानीय स्वशासन जो प्रणाली थी वो काफ़ी फेमस थी। तो इनकी मतलब विशेषता थी स्थानीय स्वशासन प्रणाली। और इसके अलावा अगर हम बात करें कि चोलों ने अपने साम्राज्य के विस्तार के साथ-साथ अर्थव्यवस्था, धर्म, साथ ही साथ साहित्य कह सकते हैं, कला और जो संस्कृति है, इस पर भी काफ़ी मतलब महत्वपूर्ण योगदान दिया था। और इस कारण से हम chol samrajya को, यानी कि चोल शासकों को या फिर chol samrajya को एक सृजनशील साम्राज्य के रूप में जानते हैं। काफ़ी मतलब फेमस ये साम्राज्य हुआ करता था, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे, इसकी भूमिका तो हो गई, अब हम यहाँ पे आते हैं उपलब्धियों के बारे में। तो उपलब्धियों में आपको क्या-क्या पॉइंट्स मेंशन करना है, देखिए आप इस तरह से फ्लो चार्ट एक बना सकते हैं, क्या-क्या हम मेंशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे कि chol samrajya की उपलब्धियों को हम निम्न विवरण के आधार पर देख सकते हैं, समझ सकते हैं, स्पष्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले मैंने उपलब्धियाँ लिखा। उपलब्धियों में हमने मेंशन किया कि राजनीतिक उपलब्धियाँ थी, आर्थिक उपलब्धियाँ, साहित्यिक उपलब्धि, कलात्मक और धार्मिक और सांस्कृतिक उपलब्धियाँ। तो राजनीतिक उपलब्धियों के अंतर्गत भी हमें दो तीन पॉइंट्स देखने को मिलता है, जैसे इनका साम्राज्य का विस्तार, ठीक है, प्रशासनिक संगठन देखने को मिलेगा, उसके बाद स्थानीय जो कि स्वशासन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे राजनीतिक, और राजनीतिक मतलब उपलब्धियों में पहला पॉइंट हम लोग मेंशन करेंगे साम्राज्य का विस्तार। तो हम जानते हैं कि chol samrajya के जो स्थापक थे, यानी चोल वंश कह सकते हैं, चोल राजवंश कह सकते हैं, चोल राजवंश के संस्थापक के रूप में विजयालय को जाना जाता है। विजयालय ने इसकी स्थापना की थी, लेकिन इस साम्राज्य के विस्तार का जो श्रेय दिया जाता है वो राजराज राजराज कह सकते हैं और उनके जो योग्य पुत्र था राजेंद्र प्रथम, उनको दिया जाता है, ठीक है। राजराज ने अपने विस्तार की नीति में सबसे पहले पांड्य को हराया, चेर को हराया और साथ ही साथ उत्तरी श्रीलंका को विजित किया। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे एक पॉइंट है, उत्तरी चिल, चिल्ली नहीं यार, उत्तरी श्रीलंका को विजित किया और उसके बाद हम यहाँ पे कह सकते हैं कि मालदीव को भी विजित किया था और अपने मतलब कि अपना उनको विजित करके अपना प्रभुत्व स्थापित किया था, ठीक है। उसके बाद इसका जो पुत्र था राज राजेंद्र प्रथम, उसने अपने पिता के द्वारा जो चलाई गई विस्तारवादी नीति थी, मतलब विस्तार नीति थी, उसका ही अनुसरण करते हुए इसने भी अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। सबसे पहले उसने मतलब राजेंद्र प्रथम ने, हम ये कह सकते हैं, परास्त किया और उनका जो दक्षिणी हिस्सा था, दक्षिणी जो चालुक्य मतलब कि दक्षिणी जो उनका क्षेत्र था उस पर कब्जा किया। साथ ही साथ हम ये लिख सकते हैं कि उसने बंगाल का विभाजन किया। उसके बाद हम यहाँ पे ये मेंशन करेंगे कि जैसे अपने पिता मतलब कि यहाँ पे राजराज राजराज ने सिर्फ और सिर्फ उत्तरी श्रीलंका को विजित किया था, लेकिन राजेंद्र प्रथम ने पूर्ण श्रीलंका पर विजय प्राप्त किया। इस तरह से कह सकते हैं कि इनका साम्राज्य विस्तार मतलब आगे की तरफ बढ़ता रहा और जिस तरह से अपने पिता ने साम्राज्य विस्तृत किया उस तरह से अप, उसका पुत्र राजेंद्र प्रथम ने भी पिता की विस्तारवादी नीति का अनुसरण किया था। तो ये पॉइंट आपका यहाँ पे मेंशन हो जाता है साम्राज्य का विस्तार। उसके बाद हम यहाँ पे मेंशन करेंगे प्रशासनिक संगठन दूसरे पॉइंट में। तो प्रशासनिक संगठन में हम ये मेंशन कर सकते हैं कि chol samrajya ने न केवल अपने आ, मतलब कि साम्राज्य का ही विस्तार किया, बल्कि एक विकासशील और एक कुशल कह सकते हैं कुशल प्रशासनिक प्रशासनिक तंत्र का भी गठन किया था, ठीक है। काफ़ी मतलब अच्छा उन्होंने प्रशासनिक निभाया था। और इसके बाद हम आगे लिखेंगे कि जैसे कि chol samrajya का जो राजा हुआ करते थे या फिर प्रशासन के जो प्रधान हुआ करते थे, मतलब सॉरी chol samrajya का जो मेन हुआ करता था प्रधान और या फिर प्रशासन का प्रधान हुआ करता था उसको राजा कहा जाता, मतलब राजा ही प्रधान हुआ करता था दोनों चीज़ों का, ठीक है। और राजा की सहायता के लिए और उनके परामर्श देने के लिए मंत्री परिषद होती थी, आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पे ये लिखेंगे कि जो chol samrajya था उसका अवरोही क्रम में अगर हम बात करें, अवरोही क्रम में जो विस्तार हुआ करता था किस तरह से था, तो पहला हम देखेंगे राज्य था, सबसे बड़ी कई राज्य होती थी। उसके नीचे हम लोग देखते हैं मंडलम होता था। उसके नीचे अगर हम आते हैं तो हम यहाँ पे देखेंगे कोट्टई को देखते हैं, उसके नीचे हम आएंगे तो नाडु को देखेंगे और उसके नीचे जाएंगे तो हम लोग कुर्रम को देखते हैं। यानी कि इस तरह से प्रशासनिक इकाइयाँ विभाजित की गई थी, ठीक है। और यहाँ पे हम ये भी मेंशन कर सकते हैं कि इनके प्रशासनिक इकाइयों के अंतर्गत जो कि आय का जो स्रोत हुआ करता था वो भू राजस्व था, ठीक है। आय का स्रोत भू राजस्व था, ये पॉइंट आप मेंशन करेंगे तो प्रशासनिक संगठन आपका पूरे अच्छे तरीके से कंप्लीट होता है। अब हम यहाँ पे आते हैं स्थानीय स्वशासन आपका तीसरे पॉइंट के ऊपर। तो ध्यान दीजिएगा, स्थानीय अगर हम स्वशासन की बात करते हैं तो स्थानीय स्वशासन के अंतर्गत हमें देखने को मिलता है कि जो chol samrajya था उनके chol samrajya के अगर विशेषता की बात करते तो सबसे इम्पॉर्टेंट आपका यही आता है जो स्थानीय स्वशासन है और साथ ही साथ ग्राम सभाओं को दी गई जो प्रदान की गई जो स्वायत्तता थी या फिर लोकतांत्रिक गणराज्य था, ये इम्पॉर्टेंट होता है। और आपको एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि जो चोलों की ग्राम सभाओं के बारे में हमें जानकारी मिलती है किस अभिलेख से मिलती है, तो आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि चोलकालीन जो चोलकालीन उत्तर मेरूर अभिलेख है उससे हमें ये जानकारी मिलती है, वहाँ पे हमने देखा है, मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हुए यहाँ पे आएंगे अब आर्थिक, देखिए आर्थिक उपलब्धियों के बारे में। तो आर्थिक उपलब्धियों के अंतर्गत हम क्या-क्या मेंशन कर सकते हैं, जैसे आर्थिक की बात करते हैं तो यानी कि इकोनॉमिक के क्षेत्र से देखना पड़ेगा। तो इकोनॉमिक के क्षेत्र से हम क्या-क्या मेंशन करेंगे, जैसे यहाँ पे ये मेंशन कर सकते हैं कि चोल शासकों ने कृषि के विकास के लिए सिंचाई परियोजनाओं का निर्माण कराया, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये कह सकते हैं कि इन्होंने कावेरी नदी पर बांध बनाया। क्यों बांध, जब कृषि करना है तो भाई बांध तो बनाना पड़ेगा, बांध बनाया उन्होंने, कावेरी नदी और अन्य नदियों पर बांध बनाए। अब बांध जब बनाए तो उसके पानी को अलग-अलग क्षेत्रों में पहुंचाने की पड़ेगी, तो पहुंचाने के लिए उन्होंने नहरों का निर्माण कराया। जब नहर का निर्माण हो गया, अब ये तो भाई ठीक है कि अब जब कृषि अच्छे तरीके से होगा तो उनका इम्पोर्ट एक्सपोर्ट भी करना होगा, जो भी उस कृषि से पैदावार निकलेगी। तो इन्होंने मतलब अपना एक व्यापार और वाणिज्य को विस्तार करने के लिए मतलब कि विभिन्न क्षेत्र में, विभिन्न जगहों पर, विभिन्न क्षेत्रों में कह सकते हैं कि आ, क्या है आपका राज राजमार्गों का निर्माण भी कराया था, ठीक है, राजमार्गों का निर्माण कराया। और सार्वजनिक आवागमन के लिए इन्होंने नौ नौकायानों का भी परिचालन कराया। आप ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। और एक पॉइंट्स यहाँ पे ये इंक्लूड कर सकते हैं कि आर्थिक की जब बात करी रहे तो chol samrajya में जो व्यापार का मुख्य केंद्र हुआ करता था वो आपका तंजावुर हो गया, ठीक है, तंजावुर इंक्लूड करेंगे, उरैयूर इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं तीसरे पॉइंट्स जो कि साहित्यिक जो उनकी उपलब्धियाँ रही वो क्या क्या है। तो साहित्यिक उपलब्धियों के अंतर्गत आप बहुत सारी चीज़ों को लिख सकते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें साहित्यिक, तो chol samrajya के अंतर्गत जो तमिल साहित्य था वो काफ़ी मतलब कि फेमस था और उस वक्त मतलब भक्ति आंदोलन में ही आ, मतलब कि उभर रहा था, मतलब कि उसका बढ़ावा मिल रहा था।
कि लिखा गया और रचनाएं की गई, उसमें से एक नाम आप यहाँ पे ध्यान रखिए, प्रिय प्रिय देखिए ध्यान रखता मैं लिख देता हूँ, ठीक है, प्रिय पूर्णम, ठीक है, प्रिय पूर्णम एक ग्रंथ हुआ करता था, ये काफ़ी फेमस है, ठीक है। और साथ ही साथ इसी वक्त कम्बन का नाम आपने सुना होगा, कम्बन जिनको तमिल रामायण के रचनाकार के रूप में जाना जाता है, मतलब इसी समय में उन्होंने भी अपनी रचना की थी। कम्बन तमिल साहित्य, तमिल रामायण के रचनाकार के रूप में उन्होंने को जाना जाता है। तो यहाँ पे हम ये मेंशन कर सकते हैं साहित्यिक के अंतर्गत। अब आता है कलात्मक। तो कलात्मक के अंतर्गत हम ये कहेंगे कि इन्होंने अपने साहित्य के विकास के साथ साथ, मतलब कि जो साहित्य में जितना अच्छे तरीके से इन्होंने विकास किया, उसी के साथ साथ इन्होंने कला के क्षेत्र में भी काफ़ी अच्छा विकास किया था। और कला के अंतर्गत इन्होंने दो क्षेत्रों में विकास देखने को मिलता है, एक तो स्थापत्य कला और दूसरा हमें मूर्ति कला के रूप में देखने को मिलता है। तो स्थापत्य कला के अंतर्गत अगर हम पहले लिखना चाहें तो इसके अंतर्गत हम ये लिख सकते हैं कि जैसे हम जानते हैं कि पल्लवों ने पल्लवों के समय में द्रविड़ शैली का निर्माण हुआ था, लेकिन द्रविड़ शैली का जो चरमोत्कर्ष पर पहुंचाने का श्रेय दिया जाता है वो चोल साम्राज्य को ही है। ये पहले भी मैंने आपको वीडियो में बता चुका है, तो वहाँ पे ये मेंशन कर सकते हैं। और चोल साम्राज्य के अंतर्गत द्रविड़ शैली में कई सारी मूर्तियाँ बनी, जिसमें प्रमुख मूर्तियों की अगर हम बात करें तो तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर, गंगई कोट चोलपुरम मंदिर, ये ध्यान रख सकते हैं। और जो चोल साम्राज्य में मूर्ति बनाई जाती थी उनकी काफ़ी विशेषताएं होती थी, उनकी जो मूर्तियाँ होती काफ़ी विशाल, काफ़ी ऊंचे हुआ करते थे और इन मूर्तियों के हिसाब से खास विशेषता थी, जैसे कि आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि इसमें गर्भगृह होता था और साथ ही साथ हम विमान कह सकते हैं, यानी कि जो शिखर होता था वो। और तीसरा पॉइंट यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं गोपुरम, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, गोपुरम, ठीक है। अब ये लिखने के बाद आप यहाँ पे आ सकते हैं मूर्तिकला के क्षेत्र में। तो मूर्तिकला के क्षेत्र में भी हम यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से देख सकते हैं कि जो चोलकालीन मूर्तियाँ हैं वो प्रस्तर मतलब कि पत्थर के साथ साथ धातुओं से भी निर्मित है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो मूर्ति हमें देखने को मिलता है वो नटराज, नटराज की मूर्ति, जो कि कांस्य प्रतिमा है। नटराज की कांस्य जो प्रतिमा है वो अन्य सभी मूर्तियों पर, मतलब अन्य सभी मूर्तियों से काफ़ी मतलब काफ़ी सुंदर है, काफ़ी कह सकते हैं आकर्षक है। तो ये चीज़ पॉइंट आप इंक्लूड कर सकते हैं। ना केवल स्थापत्य और उन्होंने मूर्ति कला के क्षेत्र में भी काफ़ी अच्छी मतलब महारत हासिल कर रखे थे। अब यहाँ पे हम लास्ट पॉइंट पे तरह बढ़ेंगे कि धार्मिक और सांस्कृतिक। तो ध्यान दीजिएगा कि जो चोलकालीन साम्राज्य था, चोल काल था, उसको हम लोग एक धार्मिक और सांस्कृतिक पुनरुद्धार का काल माना जाता है, क्योंकि उसी समय हम देखते हैं कि शैव और वैष्णव जो वैष्णव धर्मों का मतलब पुनर्जागरण हुआ था। तो ये पॉइंट हम यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप इतना लिखते हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम यहाँ पे लास्ट में इन जो कि कंक्लूजन दे सकते हैं कि चोल शासकों ने न केवल मतलब कि अपने साम्राज्य का ही विस्तार किया था, बल्कि अलग-अलग क्षेत्रों में भी उन्होंने उपलब्धि हासिल की थी। और इस कारण से चोल साम्राज्य काफ़ी पॉपुलर रहा, काफ़ी फेमस रहा। इस कारण से चोल साम्राज्य को दक्षिण भारत का स्वर्ण युग के रूप में भी जाना जाता है।
तो फ्रेंड्स अगर आप इतना लिख देते हैं तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। और इसका जो पीडीएफ होगा, यानी जो भाई मैंने इसका आंसर राइटिंग लिखा है अच्छे तरीके से, यहाँ पे देखिए मैंने जो आपको बताया एक फ्लो में बताया कि जो भी पॉइंट्स आप छोटे छोटे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिया कि इंक्लूड कर सकते हैं। अगर आप इसको अपने लैंग्वेज में लिखोगे तो मतलब काफ़ी लंबा लिखाएगा। और इस चीज़ को मैंने लिखा हुआ है, तो अगर आप देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं पीडीएफ से, तो आप हमारे एप्लीकेशंस पे जा सकते हैं, वहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करने को ऑप्शंस मिलेगा, आप वहाँ से जा करके पढ़ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.